हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में भैया अपन जो है अलग-अलग कारनामे Noise के देखने वाले हैं, अलग-अलग पराक्रम जो है, अलग-अलग एक्सपेरिमेंटेशन जो है वो हम अपने Noise के साथ करने वाले हैं। अब Noise मतलब क्या, देखो आपने ज्यादातर तौर पे भैया देखो मैंने तो देखा है, आपने भी देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा कि जब भैया अपना डिश एंटीना थोड़ा सा हिल जाता है, उसकी डायरेक्शन कहीं गुल हो जाती है, तो आपको टीवी के ऊपर चींटियां चलते हुए दिखती हैं, काली चींटियां सफेद चींटियों का एक मिक्सचर दिखता है, जिसको अपन एक तरीके से बोलते हैं भैया ये Noise स्क्रीन है, नो सिग्नल स्क्रीन है। सही बात है कि नहीं? तो ऐसी कुछ Noise जो है अपन यहां पे भी जनरेट कर सकते हैं, और वो कैसे कर सकते हैं और उसके साथ क्या-क्या और खेल भी खेल सकते हैं, वो सारी चीजें आज बड़ी इंटरेस्टिंग तरीके से आपके सामने प्रैक्टिकली मैं सामने रखने वाला हूं। तो इसके लिए जो अपने को भैया इंग्रीडियंट्स लगने वाले हैं वो तो अपना सिंपल फंडा भैया, अ, सी वी टू लगने वाला है, नमपाई लगने वाला है और मैटप्लॉटलिब लगने वाला है, ठीक है। तो शुरुआत में अपन क्या करते हैं, एक Noise जनरेट करने की कोशिश करते हैं। कैसे करोगे आप Noise जनरेट? बड़ा सिंपल सा फंडा है, अपन यहाँ पे नमपाई की मदद लेंगे, N P dot random rand int। तो भैया ये फंक्शन अपन शुरुआत में यूज कर चुके हैं, जब मैंने बहुत ही like start of the start, शुरुआत की शुरुआत जब हमने की थी Computer Vision समझने की जानने की, तो उसमें भैया इस फंक्शन का मैंने इस्तेमाल किया था, समझाया था, जिसमें लो और हाई और उसकी साइज भी मैंने आपको बताई थी। अगर आपने वीडियो नहीं देखा होगा प्लीज जाके प्लेलिस्ट के पहले दो वीडियो चेकआउट कर लीजिए, उसमें ये मेंशन है, ठीक है। तो उसके बाद भैया देखो अपन ने यहाँ पे सिंपली क्या करना है, रैंडमली नंबर जो है वो जनरेट करना है, और उसके लिए एक रेंज जो है वो अपने को देनी पड़ेगी। तो लो दे दिया जीरो, हाई दे दिया टू। अब हाई का जो आंकड़ा होता है जो टू है वो नहीं पकड़ा जाता, माइनस वन यानी कि टू माइनस वन वन, यानी कि zero one zero one zero one का एक रैंडम कॉम्बिनेशन जो है वो हम जनरेट करने वाले हैं। और उसका साइज क्या रहने वाला है, पांच सौ बाय पांच सौ, पांच सौ विड्थ है, पांच सौ हाइट है, ठीक है। तो जैसे ही मैं इसको जनरेट करता हूं तो आप देख सकते हो उसका Noise का शेप क्या जनरेट हो गया, पांच सौ बाय पांच सौ। और जब मैं Noise को एक तरीके से एरे के रूप में देखता हूं तो वो zero one zero one zero one का एक रैंडम कॉम्बिनेशन मुझे दिखाई देता है। अब अगर आप इस Noise को थोड़ा सा मैटप्लॉटलिब I am show के जरिए देखोगे तो दिख गया ना भैया नो सिग्नल स्क्रीन वाला फंडा आपके सामने समक्ष आ गया कि नहीं Noise। इसी तरीके से कुछ चींटियां जो है वो आपको घूमते हुए दिखती है अपने स्क्रीन पे, आपको कुछ विजुअल्स नहीं दिखते, एंटीना का भैया कहीं ना कहीं जो दिशा है वो दिशा भूल गया होता है, इसीलिए सिग्नल नहीं पकड़ता। तो कुछ ऐसी जो Noise स्क्रीन है आपको यहाँ पे दिखाई देती है। अब इसके साथ अपन क्या करते हैं ना, थोड़े बहुत जो है एक्सपेरिमेंटेशन करते हैं। जैसे for example, for example what I am trying to do is कि यार अगर मेरे पास एक Image है जिसमें भैया लेट से मैंने एक कोई शेप बना दिया, ठीक है, अब वो शेप एग्जिस्ट करता है, अब वो शेप भी मुझे दिखना चाहिए और Noise भी मुझे दिखना चाहिए एक ही जगह पे। तो ये कैसे किया जा सकता है ये मैं आपको बताता हूं। अभी बड़ा सिंपल सा फंडा है। What you have to do is, सबसे पहले तो भैया जो Noise है जिसमें वैल्यूज क्या है, जीरो है और वन है, अपन क्या करते हैं उन सभी वैल्यूज जितनी भी होंगी वैल्यूज ना, जितनी भी वैल्यूज पिक्सल वैल्यूज हैं उन सबको अपन 255 से मल्टीप्लाई करते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है एंड रिजल्ट क्या होगा, जीरो इंटू टू फिफ्टी फाइव करेंगे तो जीरो ही आएगा, लेकिन वन इंटू टू फिफ्टी फाइव करेंगे तो टू फिफ्टी फाइव इटसेल्फ आएगा। इसीलिए जब आप यहाँ Noise का जो मेरा एरे है वो जब मॉडिफाई होता है तो आप देख सकते हो जीरो वन पहले दिख रहा था, अब यहाँ पे जीरो टू फिफ्टी फाइव जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहां तक अपन ने अपना कार्यक्रम लेके आ गए हैं। अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं और फिर अपन क्या करते हैं कुछ इस तरीके से भैया पहले काली स्क्रीन बना लेते हैं अपनी, उसके ऊपर एक शेप सर्कल का बना लेते हैं जो कि अपन ने देखा था उस वीडियो में जिसमें अपन ने लाइन, सर्कल, रेक्टेंगल ये सारी बातें की थी, पॉलीगॉन, टेक्स्ट, ये सारी बातें अपन ने की हुई है, तो उसमें डिटेल में मैंने ये समझाया। अब सिर्फ वही कोड जो है मैं यहाँ पे रीयूज कर रहा हूं। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने भैया ले लिया पूरा जीरोस का इमेज बना दिया। अब जीरोस मतलब क्या, पिक्सल वैल्यू के हिसाब से वो ब्लैक होता है, और उसका शेप क्या ले लिया पांच सौ बाय पांच सौ, और उसका टाइप क्या ले लिया भैया इंट थर्टी टू, बराबर है। अब मैंने जैसे भैया इस इमेज को देखा तो ऑब्वियस ही बात है जीरो से फील्ड है तो ब्लैक ही दिखना है, और उसका डायमेंशन भी पांच सौ बाय पांच सौ आप देख सकते हो। तो जो भाई साहब यहां पे मुझे दिख रहा है पूरा ब्लैक, इसमें मैं कोशिश करता हूं कुछ ऐसा सर्कल बनाने की जो कि पॉसिबल है। आपको क्या करना पड़ेगा, सर्कल मेथड यूज करना पड़ेगा, open CV CV two dot circle, और उसमें जो इमेज है यानी कि पूरी जो आपकी पहले ब्लैक थी इसके ऊपर बनाना है ना, तो वो I am जी। तो मैंने I am जी के ऊपर मैंने क्या किया, सेंटर रख दिया two fifty comma two fifty, इस पे भैया मेरा जो सर्कल बनना चाहिए सेंटर पे, रेडियस होना चाहिए पचास, कलर होना चाहिए two fifty five comma zero comma zero, और थिकनेस जो है उसकी पांच मैंने रख दी है। और फाइनली मेरे सामने भैया देखो सर्कल प्लॉट इस तरीके से हो गया है इस काले स्क्रीन पे। अब यहां पे आपको एक शेप तो दिख रहा है, अब इसमें अगर मुझे Noise भी इंड्यूस करनी होगी तो, जो कि मैंने ऊपर बताया ही था आपको कि मुझे भैया ये शेप भी यानी कि जो इमेज है वो और साथ ही साथ Noise भी एक ही जगह पे चाहिए, अगर ऐसा करना है तो मैं क्या कर सकता हूं, तो सिंपली एडिशन ही तो करना है। <laughs> What you have to do, addition ही तो करना है ना। तो आप क्या करते हो, ये जो आपकी इमेज है, ये जो ये जो आपकी इमेज बनके तैयार हुई है और ये जो आपकी पूरी Noise है, I M G plus noise कर दो और इमेज को अपडेट कर दो। और जैसे ही आप इमेज को अपडेट करते हो और देखते हो भाई साहब, तो देखिए दोस्तों जो कहा था वो तो भैया करके दिखा दिया है, वहां पे ही Noise को इंड्यूस कर दिया उस I M G image के अंदर। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, एक और स्टेप आगे बढ़ते हैं, और अपन क्या प्रयास करेंगे पता है क्या, कि ये जो सर्कल पे Noise है वो सिर्फ अपने को उतनी ही दिखे और बाकी सब जो है वो Noise निकल जाए। क्या ऐसा सिलेक्टिवली हम कर सकते हैं? Is it possible? मतलब मेरा कहने का ये है कि ये जितनी भी आपकी यहाँ पे ब्लैक पोर्शन पे जितनी भी Noise दिख रही है, जितनी भी Noise दिख रही है, ये सब निकाल दो, ये सब निकाल दो और सिर्फ Noise वहीं एग्जिस्ट होनी चाहिए जहां पे आपका ये शेप एग्जिस्ट करता है। क्या ये पॉसिबल है? Is it possible? बड़ा इजी है जी, बड़ा सिंपल है, मैं आपको बताता हूं कैसे करना है। पहले अपन ने क्या किया था, वही सारा स्टेप अपन वापस रिपीट करेंगे, यानी कि एक नया Noise जो है मैं बना लूंगा जिसका सेम रेंज जीरो से टू होगा, वापस से वो Noise वन वही होगा, वन जीरो वन जीरो का रैंडम कॉम्बिनेशन। अब यहां पे सिर्फ मल्टीप्लाई मैं करूंगा टू फिफ्टी फाइव से नहीं, माइनस टू फिफ्टी फाइव से। जरा धैर्य धरिए, जरा रुकिए, मैं आपको बताने वाला हूं मामला हो क्या रहा है। यहां पे सिर्फ सिंपली मैंने क्या कर दिया, पहले मैंने उसे टू फिफ्टी फाइव से मल्टीप्लाई किया था Noise को, लेकिन यहाँ जो Noise वन है इसमें थोड़ा अलग करने वाला है, तो इसको माइनस टू फिफ्टी फाइव से मल्टीप्लाई करता हूं, तो एज ऑब्वियस आपको जहां जहां वन होंगे वहां माइनस टू फिफ्टी फाइव देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद सिमिलर फैशन में जैसे मैंने पहले एक सर्कल जनरेट किया था I am जी, तो मैंने उसी प्रकार से यहाँ पे I M G one generate किया है। पैरामीटर सब कुछ सेम है, आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आता है अगला खेल। अगला खेल वही है। अगले खेल में मैंने क्या किया, मैंने सिर्फ और सिर्फ भैया दोनों को ऐड कर दिया, I am जी वन और Noise वन, मतलब ये I am ji one ये वाला और ये जो Noise वन मैंने यहाँ पे माइनस टू फिफ्टी फाइव इसमें लगाया हुआ है उसको मल्टीप्लाई किया, वो दोनों का मैंने कॉम्बिनेशन कर दिया, आप देख सकते हो ऐड कर दिया, और फाइनली मुझे I am ji one मिल रहा है।
लेकिन आप बोलोगे भैया ये तो ऑलमोस्ट लाइक कुछ ऐसा खासा डिफरेंस मुझे आउटपुट में दिख नहीं रहा, क्योंकि एक मैजिकल स्टेप लास्ट में बची है जो कि है ये। <laughs> जहां पे मैंने क्या कर दिया कि भाई साहब अब जो मेरी I M G one form हुआ है तो इसमें Noise भी है, सही बात है कि नहीं। अब इसमें माइनस टू फिफ्टी फाइव का आंकड़ा भी है, ये भी सही बात है, ये भी एग्री करने वाली बात है। तो अब मैं क्या करता हूं, जहां जहां पे मुझे इस रिस्पेक्टिव Image में माइनस टू फिफ्टी फाइव दिखने वाला है मैं उसको सीधा जीरो में कन्वर्ट कर दूंगा, यानी कि सीधा ब्लैक बना दूंगा उसको मैं। जहां जहां माइनस टू फिफ्टी फाइव दिख रहा है वहां जीरो लगा दूंगा, यानी सिंपली उसको ब्लैक बना दूंगा मैं। ओके, तो आप एक चीज ऑब्जर्व करोगे कि यहां पे पहले से जो ब्लैक था यानी कि जीरो आंकड़े थे, बराबर है, उसमें मैंने क्या ऐड किया था माइनस टू फिफ्टी फाइव। अगर आप ऐड करोगे तो फाइनल रिजल्टेंट आपको क्या मिलता है माइनस टू फिफ्टी फाइव, बराबर है। तो यहां आंकड़े कौन से हैं माइनस टू फिफ्टी फाइव, जहां जहां ब्लैक पोर्शन दिख रहा है वहां पे आंकड़े माइनस टू फिफ्टी फाइव है। अब अगर मैं उस माइनस टू फिफ्टी फाइव को रिप्लेस कर दूं विद जीरो तो वो वापस पूरा ब्लैक हो जाएगा। लेकिन सिर्फ ये जो पूरी सर्कल रिंग है ये minus two fifty five value hold नहीं कर रही, ये डिफरेंट वैल्यू होल्ड कर रही है, इसीलिए सिर्फ यही ऐसा का ऐसा रहेगा, बाकी सब काला हो जाएगा यानी कि जीरो हो जाएगा। और उसको करने के लिए सिंपल सा फंडा आपके सामने रिजल्ट के साथ दिखा देता हूं। I M G one के अंदर जहां जहां पे भैया माइनस टू फिफ्टी फाइव दिखेगा उसको सिंपली जीरो बना दो, और I M G one को जब मैं देखता हूं तो आप सिंपली देख सकते हो जो मैंने बताया वही हुआ कि यहां पे पूरा का पूरा पोर्शन जो है वो ब्लैक आपको दिखाई दे रहा है। This whole portion is black, अंदर का पोर्शन भी ब्लैक है because वो वैल्यूज क्या थी माइनस टू फिफ्टी फाइव, और सिर्फ और सिर्फ ये वाली जो आपकी सर्कल की वैल्यूज है जो थिकनेस के अंदर लाई करती हैं उनकी वैल्यूज माइनस टू फिफ्टी फाइव नहीं थी, तो जो वो थी उनको वैसा ही अपन ने रहने दिया है, उनको वैसा ही अपन ने रहने दिया है। और इसी तरीके से जैसा मैंने बोला था कि सर्कल के ऊपर आपको Noise दिखानी अगर होगी तो आप इस तरीके से Noise दिखा सकते हो, एक टेक्सचर जो है वो ऐड हो जाता है, बराबर कि नहीं, एक तरीके से एक स्टाइल ऐड हो जाती है। पहले आपका सर्कल कैसा था, ऐसा नॉर्मल सर्कल था, अब थोड़ा सा टेक्सचर वाला सर्कल आपको दिख रहा है जो कि एक्चुअल में नथिंग बट एक Noise का इंप्लीमेंटेशन है जो कि आज अपन ने इस वीडियो में देखा है। तो I hope दोस्तों इस वीडियो के जरिए भैया आपको ये सारा नॉइजी मामला जो है वो क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। अगर आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे भी ज्यादा जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। Thanks a lot दोस्तों फॉर वॉचिंग this video.